बिहार के मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने प्रधान मंत्री मोधी को खत लिखा इस खत में मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने प्रधान मंत्री को बिहार के लिए के गए कार्यों के लिए धन्यवाद दिया इतना ही नहीं उन्होंने अयोध्या में राम मंदिर का निर्मार कराने के लिए उनकी सरहाना करते हुए बिहार में भी माता सीता का भव्य मंदिर निर्मार कराने की मांग की फिरोनों ने आयोध्या से माता जानकी के स्थल तक वंद्य भारत ट्रेन का परिचालन शुरू करने की भी मांगी मुखे मंद्री नितीश कुमार ने प्रधान मंद्री मोधी को लिखा कि सर प्रधम में आपको आयोध्या में भगवान राम की भवी मंदिर के निर्मार एबंपवित्र नदी आयोध्या के विकास के लिए किये गए कारियों के लिए बधाई देता हूँ मुझे आपको यह बताते हुए अत्यंत खुशी हो रही है कि बिहार राजी के अंतरगत सीता मडी जिले में अवस्थित पुनौरा धाम माता सीता की जन्मस्थली के रूप में विख्यात है भगवान राम की जन्मस्थली अयोध्या की तरह ही माता सीता की जन्मस्थली पुनौरा धाम कभी बेहत धार्मेक महत्व है बिहार सरकार द्वारा यहां पर 50 एकर भूमी को अधिक्रित कर पुनाराधाम अंतरगत मासीता के मंदिल परिसर के विस्तार एवन सौंधी करण का निर्ने लिया गया है मुख्य मंत्वी नितीश कुमार ने आगे लिखा कि संतोष का विश्य है कि भारत सरकार द्वारा अयोध्या से सीता मरे जिले तक राम जान की मार के निर्मार के लिए कार किये जा रहे हैं इस मार के बन जाने सेश रधालों को अयोध्या के साथ साथ मासीता की जन्म स्थलिप उन्वरा धामाने में स्तु विधा होगी उन्होंने अनुरोध करते हुए कहा कि इस मार को शीर्पूर किये जाने के लिए संबंधित मंत्राले को आवश्यक निर्देश देनी की कृपा की जाए मुखी मंत्री नितीश कुमार ने लिखा है कि भारत सरकार द्वारा हाल ही के दिनों में रेलवे संपरकता के संबंध में कई जन उपयोगी कारे किये गए हैं उसमें वंदे भारत ट्रेन का परिचालन भी महत्पूर है विहार राजे को भी इससे लाब हुआ है जिसके लिए मैं आपको विशेश रूप से धन्यवाद देता हूँ आयोध्या से सीता मड़ी के बीच बहते रेल संपरकता हो जाने से श्रद्धालों को काफी सुविधा होगी अनुरोध है कि अयोध्या से सीता मड़ी के बीच भी एक वंदे भारत ट्रेन के परिचालन हे तू रेल मंत्राले को समुचित निर्देश देनी की क्रिपा की जाए अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें